नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे समास। इसके अंतर्गत हमने कर लिया था समास का अर्थ और उसके तीन भेद। आज हम पढ़ेंगे समास के जो अन्य तीन भेद बचे हुए हैं उनके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। इससे पहले हमने पढ़ा था समास के अंतर्गत आने वाले जो तीन उसके अलग अलग प्रकार थे या तीन भेद थे उसके। सबसे पहले हमने पढ़ा अव्ययी भाव समास, जिस समास में क्या होता था कि जिस जिसका जो प्रथम पद होता था वही प्रधान होता है और वो एक अव्यय होता है। यदि इसके अलावा हमने उसकी पहचान भी पढ़ी थी कि जिसके आरंभ में क्या लगे, आरंभ में यथा, हर, भर, इस तरीके के शब्द अगर उसमें पहले आ जाएं तो वो क्या होगा, वो अव्ययी भाव समास कहलाएगा। और दूसरा हमने उसके बाद पढ़ा तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास के अंतर्गत हमने पढ़े कि उसके छह भेद होते हैं और उसके बाद हमने पढ़ा कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में क्या होता है कि उसका उत्तर पद प्रधान होता है, लेकिन दोनों पदों के बीच में क्या होता है, विशेष्य और विशेषण का संबंध होता है। तो आज हम पढ़ेंगे अगला जो चौथा समास है वो है द्विगु समास। तो देखिए दोस्तों, द्विगु समास में क्या होता है कि ये कह रहा है कि जिस समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण हो उसे क्या कहा जाता है, द्विगु समास कहा जाता है। हमने सिंपली याद क्या रखना है कि जो पहला पद है उसमें क्या होगी, कोई संख्या दी होगी और वही संख्या क्या है उस समस्त पद की क्या विशेषता को भी बतलाए, तो वो वो कौन सा समास हो जाएगा, द्विगु समास। देखिए जैसे हमारे पास उदाहरण है त्रिकोण। तो त्रिकोण में देखिए पहले क्या है, तीन है ना, संख्यावाचक कोई शब्द है, विशेषण है, तो त्रिकोण मतलब तीन कोणों का क्या है उसमें समावेश है। तो इसलिए हम क्या कहेंगे कि त्रिकोण में कौन सा समास है, द्विगु समास है। दूसरा देखिए सप्ताह। तो सप्ताह में क्या है, सात, सात दिनों का समूह। तो ये सप्ताह जो शब्द है ये भी कैसा शब्द है, ये भी कैसा पद है, ये द्विगु समास है। ठीक वैसे ही तिरंगा, तीन रंगों का समूह। तो तिरंगा में भी देखिए क्या है, संख्यावाचक शब्द है पहले, संख्यावाचक विशेषण है एक तरीके से, और चौराहा इसमें भी चार जो संख्यावाचक विशेषण है। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि जो द्विगु समास है वहां पर हमने सिंपली याद क्या रखना है कि पहले क्या आ रहा है उसमें कोई संख्या आ रही हो, इसलिए हम कह सकते हैं कि उसमें क्या है, द्विगु समास है। क्लियर है दोस्तों? तो चलिए अब हम देख लेते हैं पांचवा। तो पांचवा है द्वंद्व समास। अब द्वंद्व समास में देखिए क्या होता है कि ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी जिसको हम याद कर सकते हैं, ये द्वंद्व समास है। और इसको याद करना कोई टफ बात नहीं है। देखिए इसको कहते हैं कि इसमें क्या होता है कि जैसे अभी तक हम पढ़ रहे थे कि एक का पहला पद प्रधान था, दूसरे का दूसरा था, कईयों का दूसरा पद प्रधान है लेकिन उसमें विशेष विशेषण संबंध है। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दोनों पद क्या है वो बराबर हैं, मतलब प्रधान हैं। और विग्रह करने पर यह कह रहा है कि जब हम उसका विग्रह करेंगे किसी शब्द का या किसी समस्त पद का, तो उसमें क्या हो जाएगा हमें और, अथवा, या, एवं इत्यादि जो शब्द हैं वो आ जाएंगे, हमें वो प्राप्त होंगे। जैसे देखिए माता पिता, माता और पिता, तो यहाँ पर और शब्द क्या है वो हमें मिल रहा है, ठीक है ना, ये बीच में लग रहा है माता और पिता, जैसे माता या पिता, ठीक है। और इसकी पहचान देखिए क्या है कि ये बोलता है कि दोनों पदों के बीच योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। योजक चिन्ह मतलब जैसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, हाइफन कहते हैं। तो द्वंद्व समास में क्या हो जाता है, अगर हमें मान लीजिए दोनों पदों के प्रधानता का पद पता नहीं चल रहा है, यदि हम असमर्थ हैं, मतलब कि उसमें हमने उसका विग्रह कैसे करना है, हमें और अथवा या एवं इत्यादि का भी जानकारी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम सिंपली देखेंगे किसको कि उसके बीच में योजक चिन्ह लगा है या नहीं लगा है। कई बार इस तरीके से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें द्वंद्व समास है। लेकिन कुछ एक शब्द इसके अपवाद हैं। देखिए जैसे सबसे नीचे आप देख रहे हैं कि देवासुर घर द्वार, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है हमें योजक चिन्ह जो हाइफन है वो नहीं दिख रहा है, लेकिन इसमें भी कौन सा समास है, इसमें भी द्वंद्व समास है। कैसे देखिए, देवासुर, देवता और असुर, ठीक है, देव या असुर, तो इस तरीके से भी हम इसका क्या कर सकते हैं, विग्रह कर सकते हैं। लेकिन विग्रह करने के विग्रह करने से पहले हमें यहाँ पर क्या है, योजक चिन्ह तो नहीं दिख रहा है, लेकिन जब विग्रह कर दिया तब हमें क्या मिला, और, अथवा, या, एवं, ये जो शब्द हैं इनमें से कोई एक शब्द मिलेगा हमें जरूर, ठीक है ना। तो ये अपवाद हैं इसके, जैसे घर द्वार, घर द्वार क्या है, घर और द्वार, ठीक है, तो इसमें भी क्या है, इसमें भी योजक चिन्ह नहीं लगा है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि और, अथवा, या, एवं इत्यादि शब्द जहां पर बीच में विग्रह करने पर आते हैं तो उसमें कौन सा समास होता है, द्वंद्व समास होता है। और अधिकतर क्या होता है इसमें, अधिकतर इसमें विग्रह करने करते वक्त क्या है, विग्रह करने से पहले ही क्या लगा होता है, योजक चिन्ह लगा होता है। जैसे आकाश, पाताल, दिन, रात, तो इन दोनों शब्दों के बीच में क्या है, योजक चिन्ह लगा है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये क्या है, ये द्वंद्व समास है। समास से इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि जिस समस्त पद के दोनों पद प्रधान हो और बीच में योजक चिन्ह लगा हो, उसे वह कौन सा समास कहलाता है। तो हमें याद होना चाहिए समास की जो जितने भी समास हैं उनके हमें थोड़ी थोड़ी परिभाषा या उसकी पहचान हमें याद होनी चाहिए। क्लियर है दोस्तों। चलिए अब देख लेते हैं बहुव्रीहि समास, जो अंतिम समास का रूप है। देखिए बहुव्रीहि समास में देखिए क्या होता है, ये कहते हैं कि जिस समस्त पद में कोई भी पद प्रधान नहीं होता। देखिए इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, इससे पहले हमने शब्द पढ़े थे, और शब्दों में हमने देखा था योग रूढ़ शब्द। देखो, एक था रूढ़, एक था यौगिक और एक था योग रूढ़। तो जो यौगिक शब्द हैं वो दो शब्दों के योग से बनते थे, ठीक है ना। अब जो योग रूढ़ थे वो ऐसे शब्द थे कि यौगिक तो थे लेकिन वो किसी तीसरे के लिए क्या हो गए थे, रूढ़ हो गए थे। जैसे हमने पढ़ा था दशानन, है ना। दशानन किसके लिए रूढ़ हो गया था? रावण के लिए। तो ठीक वैसे ही जो योग रूढ़ शब्द है वही हम हमने क्या करना है, यहाँ पर अप्लाई कर देना है कि इसमें बहुव्रीहि समास में। तो ये कह रहा है कि जिस समस्त पद में कोई भी पद प्रधान नहीं होता परंतु दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, वही बहुव्रीहि समास कहलाता है। देखिए उदाहरण क्या दिया है इसने, दशानन का ही उदाहरण है इसमें। ये कह रहा है कि दशानन किसके लिए हो गया है? रावण के लिए हो गया है। दश आनन, दस हैं और सिर हैं, दोनों पद क्या हैं, प्रधान नहीं है, है ना। लेकिन जो तीसरा इसका अर्थ है वो किसके लिए रूढ़ हो गया है? वो हो गया है किसी अन्य व्यक्ति के लिए। वैसे तो दस सिर वाला कोई भी हो सकता है, लेकिन वो रूढ़ किसके लिए हो गया है? वो रावण के लिए ही हो गया है। नीलकंठ, नीला है जिसका कंठ, ठीक है। तो उसमें क्या हो जाएगा, जैसे नीलकंठ किसको कहते हैं? शिव जी को। जैसे पीताम्बर एक शब्द देखिए, पीताम्बर क्या है? तो वो किसको कहा जाता है? श्री कृष्ण को, पीले हैं जिसके वस्त्र, है ना। तो मतलब क्या है कि इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता, लेकिन जो तीसरी चीज की ओर ये इशारा करता है, है ना, तीसरे पद की ओर संकेत करता है, वही इसमें क्या होता है, एक तरीके से प्रधान रहता है। जैसे लंबोदर है, देखिए लंबोदर किसको कहा जाता है? गणेश को, है ना। तो वैसे तो लंबे पेट वाला कोई भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन ये रूढ़ किसके लिए हो गया है? ये गणेश के लिए ही रूढ़ हो गया है। चतुर्भुज, चार भुजाओं वाले तो कई हैं, लेकिन चतुर्भुज किसके लिए कर दिया है चिन्हित, कि उसका मतलब है कि वो विष्णु है। तो ये था बहुव्रीहि समास, जिसमें दोनों पद प्रधान न होकर तीसरा पद प्रधान होता है। तो क्लियर है दोस्तों, ये थे हमारे समास। अगला जो समास है देखिए, इन छह समासों के अलावा वो है नञ समास। तो नन में देखिए क्या होता है, न और न लिखा हुआ है, नञ समास। ये कहता है कि जिस समस्त पद के पूर्व पद में निषेध सूचक या सकारात्मक शब्द लगे हैं, लगे हों, उन्हें नञ समास कहा जाता है। यहां पर लगे हैं की जगह लगे हों होगा, ठीक है। उन्हें क्या कहा जाता है? नञ समास कहा जाता है। देखिए कहने का अभिप्राय क्या है, ये बोल रहा है कि ऐसा कोई समस्त पद है जिसके पूर्व में क्या हो, जिसके आरंभ में ही क्या लगा हो, नकारात्मक शब्द लगा हो, जिससे हमें मतलब कि निषेधात्मक जो शब्द हैं, निषेध सूचक मतलब शब्द लगा हो उसे क्या कहा जाता है, नञ समास कहा जाता है। जैसे देखिए हमारे पास इसकी पहचान को याद कैसे रखेंगे, जैसे अ लिखा है, अन्न है, न है, ना और गैर, ये जो शब्द हैं ये अगर पहले आ जाते हैं तो उसमें क्या हो जाएगा, नञ समास हो जाएगा। तो सारे के सारे क्या है, नकारात्मक शब्द है ना, है ना। जैसे धर्म तो अधर्म, तो अधर्म में क्या हो जाएगा, अधर्म में क्या हो जाएगा, नञ समास हो जाएगा, क्योंकि वो अ से क्या हो गया, वो नकारात्मक हो गया वो शब्द, है ना। जैसे ना चीज, ना पसंद, ठीक है, नालायक, गैर जिम्मेदार, गैर सरकारी, गैर वाजिब, तो इस तरीके के जो शब्द हैं देखिए उसमें कौन सा समास है, उसमें है नञ समास। तो ये थे दोस्तों समास, उसके कुछ रूप, उसका अर्थ के बारे में हमने पढ़ा। अगली वीडियो में हम देखेंगे हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।